हेलो ट्रेडर्स, I hope आज का भी दिन आप सभी लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन बीता होगा, क्योंकि आज भी कुछ बेहतरीन intraday स्टॉक के अंदर हम लोगों को ट्रेड करने का मौका मिला है। तो चलिए हमेशा की तरह सबसे पहले हम लोग उन्हीं स्टॉक्स को डिस्कस कर लेते हैं जिसकी एनालिसिस मैंने आप लोगों के साथ आज के intraday सेशन के लिए शेयर किया था। तो आज के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला intraday स्टॉक था रेस्टोरेंट ब्रांड्स इंडिया यानी कि आरबीए। इसके अंदर आज हम लोग को एक बहुत ही खूबसूरत सा ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला। Then after ये अपने सारे टारगेट्स को बहुत ही इजीली अचीव करते हुए नजर भी आया है। सौ रुपए के intraday स्टॉक के अंदर ट्रेडर्स हम लोगों ने दो रुपए का फाइनल टारगेट इसके अंदर आज अचीव किया है, जो कि बहुत ही बड़ी बात है। I hope आप सभी लोगों ने इसके अंदर अपनी ट्रेड को इनिशिएट किया होगा। आज के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक था सिटी यूनियन बैंक। इसके अंदर भी ट्रेडर्स आज हम लोग को एक बहुत ही शानदार ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला और उसके बाद ये भी अपने फाइनल टारगेट को बहुत ही अच्छी तरह से अचीव करते हुए नजर भी आया है। और ट्रेडर्स I hope अब आप लोग समझ चुके होंगे कि इसके अंदर हम लोगों ने फाइनल टारगेट 135.2 का क्यों रखा हुआ था, क्योंकि अगर आप लोग इसको 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर भी एनालाइज करते हैं तो देख सकते हैं कि आज ये एग्जैक्टली बार बार जाकर के 135.2 के आसपास में सपोर्ट लेते हुए हम लोग को नजर आ रहा था। और आज इस स्टॉक का डे लो भी 135.2 ही के आसपास में है। तो I hope आप लोगों को मेरी एनालिसिस पसंद आ रही होगी। आज के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक था पेट्रोनेट। यहाँ पर भी ट्रेडर्स आज हम लोग को एक बहुत ही शानदार ब्रेकआउट देखने का मौका मिला। Then after हल्का सा कॉन्सोलिडेशन देखने के लिए मिला और उसके बाद ये अपने सारे टारगेट्स को बहुत ही इजीली अचीव करते हुए नजर आया है। इसके साथ साथ ट्रेडर्स क्रॉम्पटन के अंदर मैंने आप लोगों को कल ही बताया था कि यहाँ पर भले ही अभी पैटर्न कंप्लीट नहीं हुआ है, लेकिन आज हम लोग को पैटर्न कंप्लीट होने के बाद में ब्रेकआउट देखने के लिए मिल सकता है। यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा ब्रेकआउट हम लोग को देखने का मौका मिला और ये अपने फर्स्ट टारगेट को बहुत ही इजीली अचीव किया है। आज के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक था वैभव ग्लोबल। यहाँ पर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला और फिर सेल साइड में ये अपने सारे टारगेट्स को बहुत ही इजीली अचीव करते हुए नजर आया है। मेरा अगला intraday स्टॉक था जेएसडब्ल्यू स्टील। इसके अंदर भी ट्रेडर्स हम लोगों ने बाई साइड में अपने ट्रेड को प्लान किया हुआ था और फर्स्ट 15 मिनट में ही हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही शानदार ब्रेकआउट देखने का मौका मिला था और एग्जैक्टली 834 का हाई इसके अंदर बनते हुए नजर आया है। इसके साथ साथ ट्रेडर्स हायर प्राइस रेंज में कल मैंने आप लोगों के साथ अपोलो हॉस्पिटल का चार्ट एनालिसिस शेयर किया था और यहाँ पर ट्रेडर्स मैंने आप लोगों को क्लियरली बतलाया हुआ था कि 15 मिनट के टाइम फ्रेम में कैंडल का क्लोजिंग 6300 के नीचे में देखने के लिए मिलता है तो फिर हम लोग इसके अंदर सेल साइड में अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। आज हम लोग देख सकते हैं कि बहुत ही खूबसूरत सा कैंडल क्लोजिंग हम लोग को लगभग साढ़े दस बजे के आसपास में देखने का मौका मिला और उसके बाद इस स्टॉक के अंदर आज कंटिन्यूअस एक फॉलिंग प्रेशर हम लोग को देखने के लिए मिला है। तो अगर आप में से किसी ने भी इसके अंदर कोई भी ट्रेड आज इनिशिएट किया था तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आज के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक था हिंडाल्को। हिंडाल्को के अंदर भी ट्रेडर्स आज हम लोग को एक बहुत ही खूबसूरत सा ब्रेकआउट देखने का मौका जरूर मिला था, लेकिन उसके बाद ट्रेडर्स ये लगातार अपने फर्स्ट टारगेट को अच्छी तरह से रिस्पेक्ट देते हुए नजर आया है। तो I hope जितने भी लोगों ने यहाँ पर अपने ट्रेड को इनिशिएट किया होगा उन लोगों ने इसके अंदर एक छोटा सा प्रॉफिट डेफिनेटली बुक किया होगा। आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इसके साथ साथ ट्रेडर्स आज के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक था आरती इंडस्ट्रीज। मॉर्निंग सेशन में ट्रेडर्स यहाँ पर भी हम लोग को एक अच्छा ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला था और उसके बाद ये भी अपने फर्स्ट टारगेट को बहुत ही अच्छी तरह से रिस्पेक्ट देते हुए नजर आया है। तो हालांकि ट्रेडर्स आरती इंडस्ट्रीज के अंदर पर्सनली मैंने भी एक ट्रेड को इनिशिएट किया हुआ था। फर्स्ट टारगेट अचीव होने के बाद ये मेरे स्टॉपलॉस को हिट कर गया, जिस कारण से आरती इंडस्ट्रीज मेरे लिए आज एक ब्रेक इवन ट्रेड साबित हुआ है। तो इसीलिए फर्स्ट टारगेट अचीव होने के बाद भी आरती इंडस्ट्रीज को मैं एज अ प्रॉफिटेबल ट्रेड आज काउंट नहीं करने वाला हूँ। इसके साथ साथ ट्रेडर्स आज लास्ट में हो सकता है कि लैटेंट व्यू के अंदर आप में से कुछ लोगों का यहाँ पर स्टॉप लॉस हिट हुआ होगा, क्योंकि ट्रेडर्स अगर हम लोग इसको फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर एनालाइज करते हैं तो फर्स्ट फाइव मिनट में ही ये अपने सारे टारगेट्स को अचीव कर चुका था। तो I know कि आप में से किसी ने भी यहाँ पर इस मोमेंटम को कैच आउट नहीं किया होगा और जितने भी लोगों ने यहाँ पर रीटेस्टिंग आने के बाद में जब ये एक ग्रीन कैंडल फॉर्म किया था उसके बाद अपने ट्रेड को इनिशिएट किया होगा, डेफिनेटली उन लोगों का यहाँ पर एक स्टॉप लॉस हिट हुआ होगा। तो इसीलिए लैटेंट व्यू आज हमारे लिए एक लूजिंग ट्रेड साबित हुआ है। तो ओवरऑल ट्रेडर्स आज 10 intraday स्टॉक के अंदर हम लोग अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते थे, जिसमें से 8 intraday स्टॉक के अंदर हमारा जो टारगेट है वो बहुत ही सक्सेसफुली अचीव हुआ है। एक intraday स्टॉक यानी कि आरती इंडस्ट्रीज हमारे लिए ब्रेक इवेंट ट्रेड साबित हुआ है और लैटेंट व्यू हमारे लिए एक लूजिंग intraday स्टॉक आज के लिए साबित हुआ है। तो I hope traders आप सभी लोगों को मेरी एनालिसिस के साथ साथ जो एक्यूरेसी है वो पसंद आ रही होगी। इसीलिए मैं चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इसके साथ साथ ट्रेडर्स अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही ज्यादा मेहनत लगती है आप लोगों के लिए इतने बेहतरीन intraday stocks को खोजने में। इसके साथ साथ ट्रेडर्स आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आज आप लोगों ने कौन कौन से intraday स्टॉक के अंदर अपने ट्रेड को इनिशिएट किया था और ओवरऑल आज का दिन आप लोगों के लिए कैसा बीता है। फ्राइडे के दिन भी ट्रेडर्स हम लोग को 10 intraday स्टॉक के अंदर ट्रेड करने का मौका मिला था और सभी के अंदर हमारा टारगेट भी अचीव हुआ था। लेकिन ट्रेडर्स कल के वीडियो में आप में से किसी ने भी यहाँ पर कमेंट करके नहीं बतलाया मुझे कि आप लोगों ने कौन कौन से स्टॉक के अंदर अपने ट्रेड को इनिशिएट किया था। तो इसमें कोई दिक्कत की बात तो नहीं है ट्रेडर्स। I know कि जिस दिन भी मैक्सिमम intraday स्टॉक के अंदर स्टॉप लॉसेस हिट होंगे वैसा भी दिन मार्केट में देखने के लिए डेफिनेटली मिलने वाला है। उस दिन आप में से मैक्सिमम लोगों का कमेंट देखने के लिए मिलता है। खैर इसमें भी कोई दिक्कत की बात नहीं है, ये ह्यूमन नेचर ही है। बट I hope कि आज आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। इसके साथ साथ अगर आप लोग चाहे तो मेरे फ्री टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर लाइव मार्केट में मैं आप लोगों के साथ intraday अपडेट्स शेयर करता हूं। तो टेलीग्राम चैनल का भी लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप लोग इसे बहुत ही इजीली ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए ट्रेडर्स अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं उन स्टॉक्स को जिसे आप लोग कल के लिए अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं और कल जिन स्टॉक्स के अंदर पोटेंशियली हम लोग को कोई भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल सकता है। तो कल के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला intraday स्टॉक रहेगा श्री दिग्विजय सीमेंट, क्योंकि यहाँ पर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को कंसोलिडेशन होते हुए नजर आ रहा है। स्टॉक पिछले दो वीक से बहुत ही अच्छी तरह से इस रेक्टेंगल पैटर्न को रिस्पेक्ट देते हुए नजर आ रहा है और आज सीमेंट सेक्टर के अंदर ट्रेडर्स हम लोग को हल्का सा सेलिंग प्रेशर भी देखने के लिए मिला है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस क्रूशियल सपोर्ट का ब्रेकडाउन देता है, इस जोन के नीचे में कैंडल का क्लोजिंग हम लोग को देखने के लिए मिलता है, तो एक अच्छा खासा intraday फॉल हम लोग इसके अंदर कैप्चर कर सकते हैं। क्योंकि ट्रेडर्स यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि ऑलरेडी ये अपने आज एक क्रूशियल जोन का ब्रेकडाउन हम लोग को दे चुका है। Then after यहाँ पर एक अच्छा रीटेस्टिंग भी हो चुका है। तो ऐसे में अगर आज के अपने इस लो को कल ये ब्रेक करता है तो एक अच्छा खासा intraday फॉल यहाँ पर कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। कल के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा आईडीएफसी। आईडीएफसी के अंदर ट्रेडर्स हम लोग को एक बहुत ही शानदार यहाँ पर कप और हैंडल पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। इस स्टॉक के अंदर भी हम लोग देख सकते हैं कि पिछले एक वीक से हम लोग को बहुत ही अच्छा कंसोलिडेशन देखने के लिए मिल रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस नेकलाइन को ब्रेक करता है जहां पर ऑलरेडी ये लगातार रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, तो उस केस में यहाँ पर हम लोग को एक अच्छा खासा intraday मोमेंटम कैच करने के लिए मिल सकता है। कल के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा सीईएससी। यहाँ पर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को कप और हैंडल पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है।
आज इस स्टॉक के अंदर एक अच्छे वॉल्यूम के साथ में बाइंग स्ट्रेंथ भी देखने के लिए मिला है। तो ऐसे में कल अगर ये अपनी इस क्रूशियल रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है, इसके ऊपर कैंडल का क्लोजिंग देखने के लिए मिलता है, तो एक अच्छा खासा intraday मूव हम लोग सीईएससी के अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। कल के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा इंडस टावर्स। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये जो जोन है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का रोल प्ले कर रहा है। इसके साथ साथ ट्रेडर्स अगर आप लोग इसको बहुत ही ज्यादा ध्यान से देखिएगा तो आप लोगों को एक बहुत ही खूबसूरत सा एम पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आएगा और आज ये अपने इसी एम पैटर्न के नेकलाइन के आसपास में आकर के क्लोजिंग दिए हुए है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस नेकलाइन को ब्रेक करता है तो फिर एक अच्छा खासा intraday फॉल हम लोग को इंडस टावर के अंदर भी कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। कल के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा गुजरात स्टेट पेट्रो यानी कि जीएसपीएल। यहाँ पर ट्रेडर्स आज हम लोग को एक बहुत ही खूबसूरत सा बाइंग स्ट्रेंथ देखने के लिए मिला है। हायर वॉल्यूम पर बायर्स लोगों ने पार्टिसिपेट किया है और आज इस स्टॉक के अंदर हम लोग देख सकते हैं कि क्लोजिंग भी ये अपने रेजिस्टेंस के आसपास में दिए हुए है, जहां पर ये ऑलरेडी बहुत बार रिजेक्शन फेस कर चुका है। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को एक सक्सेसफुल ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो एक अच्छा खासा intraday मोमेंटम हम लोग इसके अंदर कैप्चर कर सकते हैं। कल के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा हैप्पीएस्ट माइंड। हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर ट्रेडर्स हम लोग को एक बहुत ही खूबसूरत सा हेड एंड शोल्डर पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस सपोर्ट को ब्रेक करता है, जहां पर ऑलरेडी ये लगातार सपोर्ट ले चुका है, तो उस केस में यहाँ पर हम लोग को एक अच्छा खासा intraday फॉल कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। आज भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर कंटिन्यूअसली हम लोग को एक सेलिंग स्ट्रेंथ देखने के लिए मिला है। तो अगर सेम मोमेंटम कल भी इसके अंदर कंटिन्यू रहता है तो एक अच्छा खासा intraday मूव हम लोग इसके अंदर कैप्चर कर सकते हैं। मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा एफएल। एफएल के अंदर भी traders similar type of pattern हम लोग को बनते हुए नजर आ रहे हैं। हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर भी एक बहुत ही खूबसूरत सा हेड एंड शोल्डर पैटर्न का फॉर्मेशन हो चुका है। आज इस स्टॉक के अंदर भी हायर वॉल्यूम पर हम लोग को सेलिंग स्ट्रेंथ देखने के लिए मिल रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपनी इस नेकलाइन को ब्रेक करता है, जहां पर ये लगातार आकर के सपोर्ट ले चुका है, तो उस केस में ट्रेडर्स हम लोग को एफएल के अंदर एक अच्छा खासा intraday फॉल कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। इसके अंदर ट्रेडर्स आप लोग एक बात को जरूर अपने ध्यान में रखिएगा कि हमारी जो एनालिसिस है वो आवरली टाइम फ्रेम पर है, यानी कि प्रॉपर कैंडल क्लोजिंग आने के बाद में ही आप लोग कोई भी ट्रेड को इनिशिएट कीजिएगा। कल के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट्स। यहाँ पर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक खूबसूरत सा हम लोग को inverse cup और हैंडल टाइप ऑफ पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस क्रूशियल सपोर्ट का ब्रेकडाउन देता है तो एक अच्छा खासा intraday फॉल हम लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। इसको ट्रेडर्स कल के लिए मैं अपने वॉचलिस्ट में बस इसलिए भी ऐड कर रहा हूं क्योंकि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा गैप हम लोग को फॉर्म होते हुए नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकडाउन देखने का मौका मिलता है तो फिर ये अपने इस गैप को फिल करने का ट्राई कर सकता है और ये जो गैप है वो बहुत ही ज्यादा बड़ा है। इनफैक्ट हम लोग देख सकते हैं कि लगभग तीन से साढ़े तीन परसेंट का गैप यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। तो अगर कल ये हाफ गैप भी फिल करता है तब भी हम लोग को एक अच्छा खासा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो इसके अंदर देखने के लिए मिल रहा है। तो इसीलिए अगर आप लोग चाहे तो इसे भी अपने रडार पर रख सकते हैं। हालांकि ट्रेडर्स अगर एक अच्छे वॉल्यूम के साथ में ब्रेकडाउन आता है और ब्रेकडाउन आने के बाद में ट्रेडर्स किसी प्रकार का वायलेशन देखने के लिए नहीं मिलता है तो फिर इसके अंदर हम लोग और भी हायर टारगेट अचीव कर सकते हैं। कल के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा महानगर गैस लिमिटेड। यहाँ पर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को ट्रायंगल पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। स्टॉक बहुत ही अच्छी तरह से खुद को इस पैटर्न के बीचों बीच कॉन्सोलिडेट भी कर चुका है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है तो एक अच्छा खासा intraday फॉल हम लोग को एमजीएल के अंदर भी कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। यहाँ पर ट्रेडर्स लेवल्स के अंदर हल्का सा मिसप्रिंट हो गया है। यहाँ पर हमारा टारगेट वन टू फाइव सेवन नहीं है, बल्कि वन फोर फाइव सेवन है। इसी तरह से स्टॉप लॉस भी one four seven zero point one पर रखने वाले हैं हम लोग। कल के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा मुथूट फाइनेंस। यहाँ पर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा आवरली टाइम फ्रेम में इनवर्स कप और हैंडल पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। ये जो जोन है वो मुथूट फाइनेंस के लिए बहुत ही ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले कर रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस क्रूशियल जोन का ब्रेकडाउन देता है तो एक अच्छा खासा intraday फॉल हम लोग को यहाँ पर भी कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। और कल के लिए ट्रेडर्स आप लोग चाहे तो एसीसी को भी अपने रडार पर रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर भी हम लोग को एक बहुत ही खूबसूरत सा कॉन्सोलिडेशन होते हुए नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपनी इस क्रूशियल सपोर्ट का ब्रेकडाउन देता है, जहां पर हम लोग देख सकते हैं कि ये लगातार सपोर्ट लेते हुए हम लोग को नजर आ रहा है, तो उस केस में यहाँ पर भी एक अच्छा खासा intraday फॉल हम लोग कैप्चर कर सकते हैं। इसी के साथ ट्रेडर्स कल के लिए हायर प्राइस रेंज में अगर आप लोग चाहे तो एम्फेसिस को भी अपने रडार पर रख सकते हैं। इसके अंदर भी हम लोग को एक बहुत ही खूबसूरत सा इनवर्स कप और हैंडल पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। अब यहाँ पर ट्रेडर्स एम्फेसिस का लेवल्स मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर रहा हूँ। इनफैक्ट हैप्पीएस्ट माइंड का भी शेयर्स मैंने आप लोगों के साथ अभी तक शेयर नहीं किया हुआ है। तो आप लोग इन दोनों intraday stocks को खुद से एनालाइज कीजिए और उसके बाद नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि क्या हम लोग हैप्पीएस्ट माइंड और एम्फेसिस के अंदर कल अपने ट्रेड को प्लान कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इन दोनों में से एक ऐसा intraday स्टॉक है जहां पर अगर हम लोग ट्रेड को इनिशिएट करते हैं तो वहां पर हमारे लिए थोड़ा सा ज्यादा रिस्क इन्वॉल्व रहेगा। तो ट्रेडर्स आप लोग इन दोनों intraday stocks को खुद से एनालाइज करके नीचे कमेंट सेक्शन में इसके लेवल्स को लिखने का ट्राई जरूर कीजिएगा, जिससे कि आप लोगों को भी कुछ सीखने के लिए मिल सके। I hope आप लोगों को मेरी एनालिसिस पसंद आई होगी। आप लोग अपना फीडबैक नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। इसके साथ साथ ट्रेडर्स अगर आप लोग चाहे तो फिर चैनल की MEMBERSHIP को भी ज्वाइन कर सकते हैं सिर्फ एटी नाइन रुपीज पर मंथ के ऑफर प्राइस पर, क्योंकि जितने भी लोग चैनल की MEMBERSHIP को ज्वाइन करते हैं उन सभी लोगों को stock market WhatsApp news group में जुड़ने का मौका मिलेगा, जहां पर पर्सनली मैं हर एक स्टॉक से रिलेटेड न्यूज को शेयर करता हूं। इसके साथ साथ ट्रेडर्स अभी जो आपकी स्क्रीन पर दो वीडियो का लिंक शो हो रहा है उसे भी आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। इसमें से intraday TRADING GUIDE वाली वीडियो को जरूर आप लोग देख लीजिएगा, क्योंकि इसके अंदर मैंने कुछ रूल्स को आप लोगों के साथ डिस्कस किया हुआ है। अगर आप लोग इन रूल्स को फॉलो करते हैं लाइव मार्केट के अंदर में तो फिर आप लोगों को intraday TRADING के अंदर बहुत ही ज्यादा हेल्प मिलेगा। इस वीडियो का लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, तो वहां से भी आप लोग इसे चेकआउट कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।